भारत सरकार ने मेनलाइन स्पोर्ट के रूप में ई-स्पोर्ट्स को दी मान्यता, जाने क्या है ई-स्पोर्ट्स। भारत सरकार ने एक अहम घोषणा करते हुए देश में esports को मेनलाइन खेल सब्जेक्ट के साथ एकीकृत करते हुए ऑफिशियल मान्यता दे दी है। सरकार ने esports ई-स्पोर्ट्स को मल्टी स्पोर्ट इवेंट के एक भाग के रूप में मान्यता दी है। esports भारत सरकार ने एक अहम घोषणा करते हुए देश में esports को मेनलाइन खेल सब्जेक्ट के साथ एकीकृत करते हुए ऑफिशियल मान्यता दे दी है, जो देश में esports को बढ़ावा देने वाला एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है। सरकार ने esports ई-स्पोर्ट्स को मल्टी स्पोर्ट इवेंट के एक भाग के रूप में मान्यता दी है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने संविधान के आर्टिकल 77 के क्लॉज तीन का उपयोग करते हुए ई-स्पोर्ट्स को नियंत्रित करने वाले नियमों में संशोधन किया। ई-स्पोर्ट्स को मल्टी स्पोर्ट इवेंट कैटेगरी में शामिल करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और खेल मंत्रालय को आदेश जारी कर दिए गए हैं। क्या है ई sports? Esports online gaming को एक दर्शक खेल स्पेक्टेटर स्पोर्ट में बदल देता है। यह एक प्रोफेशनल स्पोर्ट्स इवेंट्स देखने के अनुभव को प्रस्तुत करता है। यह किसी फिजिकल गेम को वीडियो गेमर्स द्वारा खेला जाने वाला स्पोर्ट फॉर्मेट है। ई स्पोर्ट्स गेमिंग को प्रतिस्पर्धी लेवल पर खेला जाता है। पहली बार 1980 में मल्टी स्पोर्ट इवेंट ई स्पोर्ट्स की शुरुआत हुई थी। वर्तमान में दुनिया के सबसे बड़े ई स्पोर्ट्स टूर्नामेंट व international Dota two, Fortnite world cup और Honor of Kings world championship आदि हैं। Multi sport event e sports highlights. युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के तहत खेल विभाग द्वारा ई स्पोर्ट्स को नियंत्रित किया जाएगा, लेकिन ऑनलाइन गेमिंग अभी भी M E I T Y electronics और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन होगा। वर्ष 2018 जकार्ता एशियाई खेलों में पहली बार ई स्पोर्ट्स को डेमो के रूप में शामिल किया गया था, जिसके बाद से इस खेल को ऑफिशियल मान्यता देने की मांग और बढ़ गई। ई स्पोर्ट्स को मेनलाइन स्पोर्ट के रूप में शामिल किए जाने पर ई sports फेडरेशन ऑफ इंडिया के निदेशक और एशियन स्पोर्ट्स फेडरेशन के उपाध्यक्ष लोकेश सूजी लोकेश सूजी ने इस फैसले का स्वागत किया है। लोकेश ने आगे कहा कि हम esports और गेमिंग के बीच अंतर स्थापित करने के लिए लगातार काम कर रहे हैं और आखिरकार हमारे प्रयास अब पूरे हो गए हैं। आईओसी भी दे रहा ई स्पोर्ट्स को बढ़ावा। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी आईओसी भी सिंगापुर के साथ मिलकर ई स्पोर्ट को लोकप्रिय बनाने पर जोर दे रही है, जिसके मद्देनजर अगले साल जून में पहले Olympic e sports week Olympic sports week का आयोजन किया जाएगा।
आईओसी ने इस साल नवंबर में कहा था कि ओलंपिक स्पोर्ट्स वीक 22 जून से 25 जून तक आयोजित किया जाएगा, जिसमें वर्चुअल स्पोर्ट्स, हाइब्रिड फ़िज़िकल और सिम्युलेटेड स्पोर्ट्स का प्रदर्शन किया जाएगा। Electronic sports federation of India. Electronic sports federation of India ESFI एक गैर लाभकारी संगठन है। ESFI international e sports federation IESF global sports federation JEF और एशियन स्पोर्ट्स फेडरेशन AESF का फुल मेंबर है। इसी के साथ आज का यह विषय समाप्त हुआ। दीजिए हमें इजाज़त और हाँ जाते जाते कृपया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।